Hello and welcome to Bitinning. साथ में मिलकर शुरू करते हैं ज़िंदगी की दूसरी इनिंग। जो इस वक्त जो मैं वीडियो में आपको जो बात बताने जा रहा हूँ, इसको ऐसा मत समझिएगा कि मैं कोई बिटकॉइन के फेवर में हूँ और मैं इथेरियम के अगेंस्ट में हूँ, तो मैं इथेरियम को you know मैं क्रिटिसाइज़ करना चाहता हूँ या मैं इथेरियम के खिलाफ हूँ या मैं कोई ऐसी बात कहना चाहता हूँ जिससे कि आपको पैनिक हो। मैं सिर्फ अपना एक ओपिनियन दे रहा हूँ और ये ओपिनियन अगर आपको लगता है कि इसमें कोई लॉजिक है और तो प्लीज़ वो भी कमेंट करके बताइएगा, और अगर लगता है कोई लॉजिक नहीं है, बकवास है आ, मेरा लॉजिक, तो वो भी आप कमेंट करके बता सकते हैं। देखिए, जब तक हम चीज़ों पे डिबेट नहीं करेंगे हम ग्रो नहीं करेंगे। चीज़ों पे डिबेट होना बहुत ज़रूरी है। तो जिस तरीके से एक्साइटमेंट हमने बिटकॉइन के ईटीएफ में हम जो, जिस जिस हिसाब से देख रहे हैं कि बिटकॉइन के स्पॉट ईटीएफ में ब्लैक रॉक के आने से जो एक्साइटमेंट देख रहे हैं, क्या वो इथेरियम के लिए भी एक्साइटमेंट होनी चाहिए उतनी ही? अगर ब्लैक रॉक इथेरियम का स्पॉट ईटीएफ अगर अप्लाई कर रहा है तो क्या उतनी ही एक्साइटमेंट होनी चाहिए या कोई कंसर्न है, राइट? तो इस चीज को समझना बहुत जरूरी है। तो मेरा ये वीडियो आज का जो फोकस है वो इस बात पे है कि जो ब्लैक रॉक का इथेरियम का जो स्पॉट ईटीएफ है वो इथेरियम के लिए बहुत बड़ा कंसर्न है। कैसे है उसी को मैं आज बताना चाहता हूँ इस वीडियो के माध्यम से। अपना लास्ट में कमेंट करके जरूर बताइएगा। देखिए देखिए जब बिटकॉइन का जो स्पॉट ईटीएफ है उसके अंदर ईटीएफ के अंदर होगा क्या? ईटीएफ के अंदर आप ब्लैक रॉक के ब्लैक रॉक को आप पैसे दोगे, ब्लैक रॉक आपके बिहाफ पे you know जो बिटकॉइन को बाय करेगा और बिटकॉइन के को बाय करने के के एवज में उसके रिटर्न में आपको यूनिट्स एलोकेट होंगे। ईटीएफ के अंदर आपको you know जो यूनिट होगा वो आपको एलोकेट होगा और आपके you know जो बिटकॉइन है वो अपने पास नहीं रखेगा, वो कॉइन बेस की कस्टडी में रखेगा। तो उसने जो कस्टोडियन रखा है वो कॉइन बेस को रखा है, ठीक है। तो बिटकॉइन के केस में आपने पैसे दिए, आपको एक ईटीएफ की जो एनएवी होता है, नेट एसेट वैल्यू, तो एनएवी में आपके जो यूनिट्स हैं वो आपको एलोकेट होंगे और वो बिटकॉइन के प्राइस के हिसाब से बढ़ेंगे घटेंगे, ठीक है। जैसे जैसे प्राइस बढ़ेगा घटेगा उस हिसाब से एनएवी की जो वैल्यू जो आपके यूनिट्स एलोकेट होंगे वो उस हिसाब से बढ़ेंगे और घटेंगे, ठीक है। क्लियर हो गया। अब जो बिटकॉइन है आपके पास वो एक्चुअल आप कस्टडी नहीं कर रहे हो ब्लैक रॉक, लेकिन मार्केट से जितना उस, उसके पास एसेट अंडर मैनेजमेंट है, मतलब जितना उसका पैसा आएगा उसके इक्विवेलेंट वो बिटकॉइन को बाय करेगा। बिटकॉइन को बाय करके अपने पास नहीं रखेगा, वो कॉइन बेस के पास रखेगा। अब आप सोचो कि बिलियंस में पैसा आने वाला है बिटकॉइन के अंदर, और ब्लैक रॉक जो है वो इतना बड़ा एसेट अंडर मैनेजमेंट है, ऑलरेडी नौ दस ट्रिलियन का एसेट अंडर मैनेजमेंट है, दुनिया का सबसे बड़ा फंड मैनेजर है। आप सोचोगे जब वो इतना पैसा कुछ बिटकॉइन के अंदर जब पैसा एलोकेट होगा तो बिटकॉइन काफी वो अक्यूमुलेट करेगा, बिटकॉइन को अक्यूमुलेट करके वो कॉइन बेस के पास रख देगा। क्लियर हो गया।
अब प्रूफ ऑफ वर्क में क्या होता है, प्रूफ ऑफ वर्क जो कंसेंसस मैकेनिज्म है, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि किसी ने बिटकॉइन को बहुत ज्यादा अक्यूमुलेट कर लिया हो, उस, उससे, अ, उसके, उसको पावर नहीं मिलती है। जैसे माइक्रो स्ट्रेटेजी के पास अगर एक लाख अट्ठावन हजार बिटकॉइन है तो इससे माइक्रो स्ट्रेटेजी को कोई ताकत नहीं मिल जाती कि वो बिटकॉइन के नेटवर्क को डिक्टेट करे, उसमें जो ब्लॉक्स हैं उनको वो, वो रीऑर्गेनाइज कर दे या उनसे कोई छेड़छाड़ कर दे या ट्रांजैक्शंस को वो, अ, यू नो डिक्टेट करना शुरू कर दे कि कौन सी ट्रांजैक्शंस को ब्लॉक में ऐड करना है और कौन सी को नहीं करना, ठीक है। तो ऐस, इससे कोई एक्युमुलेशन से ब्लैक रॉक को या माइक्रो स्ट्रेटेजी को कोई पावर नहीं मिल जाती बिटकॉइन के नेटवर्क में अपनी टर्म्स को डिक्टेट करने की। क्लियर हो गया? तो ये proof of work consensus mechanism है। इसमें कॉइन्स को बहुत ज्यादा एक्यूमुलेट कर लेने भर से आप नेटवर्क को टर्म्स डिक्टेट नहीं कर सकते। ऐसा नहीं हो सकता कि आप ये टर्म्स डिक्टेट करने लग जाओ कि मेरे पास सबसे ज्यादा बिटकॉइन है तो अब मैं ये वाली ट्रांजैक्शंस को जो है ब्लॉक में शामिल नहीं करूंगा। क्लियर हो गया? ठीक है। तो आप देखते होगे कि बिटकॉइन के नेटवर्क में इसीलिए एक माइनर होता है, उसका अपना रोल है, एक नोड्स हैं, उसका अपना रोल है, और आपकी जो, अ, नॉर्मल जो इंस्टीट्यूशन और रिटेल बायर हैं जो बिटकॉइन को सिर्फ बाय कर रहे हैं और सेल कर रहे हैं एक्सचेंजेस पे, ठीक है। तो ये इकोसिस्टम इस तरीके से डिजाइन है कि किसी भी एक व्यक्ति की या एक ग्रुप ऑफ, अ, इंडिविजुअल्स की के कॉइन को अकुमुलेट कर लेने भर से वो डिक्टेट नहीं कर सकते हैं, ठीक है। अगर आपको बिटकॉइन के नेटवर्क में टर्म्स को डिक्टेट करना है तो उस समय की जो हैश पावर है, राइट, उसका आपको 51% जो है आपको जो Hashrate है वो अक्यूमुलेट करना है। Hashrate आपको जो प्रोसेसिंग पावर है जो उ-, उस समय की, अ, जो, अ, बिटकॉइन को माइन करने की, उसका 51% आपको ऑक्यूपाई करना है, कैप्चर करना है। मतलब आपको उतनी ही मेहनत करनी है जितनी माइनर्स मेहनत कर रहे हैं। अगर आपको बिटकॉइन के नेटवर्क पे अटैक करना है, there is no other way to dictate terms to, uh, to, uh, to the network, ठीक है। अब हम आ जाते हैं सेम एग्जांपल हम समझते हैं कि स्पॉट ईटीएफ, अ, लेते हैं हम इथेरियम के केस में। अब इथेरियम के केस में सपोज करिए ब्लैक रॉक जो है वो बिलियंस में सपोज इथेरियम का स्पॉट ईटीएफ अप्रूव हो जाता है, बिलियंस में वो पैसा डालता है इथेरियम के अंदर। अब आप गए, आपने स्पॉट ईटीएफ बाय किया, उसने आपके बिहाफ पे इथेरियम को बाय किया और उसने कॉइनबेस के पास कस्टडी रखना शुरू कर दिया। जब उसने इथेरियम को कॉइनबेस के पास कस्टडी में रखा, सोचिए बिलियंस में जब पैसा इथेरियम के अंदर गया तो ऑब्वियसली प्राइस के अंदर तो जैसे आप सोच रहे हैं वैसे बुलिश सिनेरियो बनेगा ही, लेकिन कंसर्न वहां नहीं है, कंसर्न प्राइस पे नहीं है। कंसर्न ये है कि जब ब्लैक रॉक इतना इथेरियम लेके कॉइनबेस के पास रखेगा तो कॉइनबेस क्या करेगा उस इथेरियम का, कॉइनबेस जो है वो उस इथेरियम को स्टेक कर देगा, राइट। और अगर इथेरियम को स्टेक करता है, क्योंकि इत-, उस, क्योंकि बिटकॉइन को आप कहीं स्टेक नहीं कर सकते, मतलब बिटकॉइन के को आप नेटवर्क पे स्टेक नहीं कर सकते कि आप बिटकॉइन के नेटवर्क पे बिटकॉइन को स्टेक कर दो और आपको बदले में रिवॉर्ड्स मिलेंगे, राइट। लेकिन इथेरियम के केस में कॉइनबेस ऑलरेडी एक वैलिडेटर है इथेरियम के नेटवर्क पे, तो जब उसके पास इतना इथेरियम आएगा वो इथेरियम को स्टेक करेगा इथेरियम के नेटवर्क में, यू नो इंटरेस्ट को अर्न करने के लिए, अर्निंग, उसकी अर्निंग्स को बढ़ाने के लिए। अब जब इतना इथेरियम कॉइनबेस के पास हो जाएगा और जब कॉइनबेस जैसे फिडेलिटी भी उतर गया, वेनगार्ड उतर गया, इन्वेस्को उतर गया, अलग-अलग कंपनीज के अगर ईटीएफ उतर गए, तो सोच सकते हो कि ये बड़े-बड़े फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस जो हैं इनके पास कितना ज्यादा इथेरियम हो जाएगा। और जब इनके पास इथेरियम हो जाएगा ये सबसे बड़े वैलिडेटर्स हो जाएंगे, और जब ये वैलिडेटर्स बन जाएंगे तो ये टर्म्स को डिक्टेट करने लग जाएंगे। क्योंकि हमने ये देखा कि जो इथेरियम के केस में, प्रूफ ऑफ स्टेक के केस में जिसके पास सबसे ज्यादा कॉइन, उसकी उतनी ज्यादा प्रोबेबिलिटी हो जाती है जो इथेरियम के नेटवर्क में जो ब्लॉक्स हैं उनको वैलिडेट करने की, और वो अपनी टर्म्स को इस तरीके से डिक्टेट करना शुरू कर देंगे कि कल को ये सारी रेगुलेटेड एंटिटीज हैं, ये कल को ये बोलेंगे कि भाई मुझे ये वाले ट्रांजैक्शंस को रखना है, इसको नहीं रखना, इसको हटाओ, ये ब्लॉक को में नहीं होनी चाहिए। ये तो आपकी जो ट्रांजैक्शंस हैं, जो हम ये बोलते हैं कि डिसेंट्रलाइज्ड नेटवर्क में एक सबसे बड़ा उसका एक फीचर होता है सेंसरशिप रेजिस्टेंस, राइट। कि सेंसरशिप रेजिस्टेंस जो है वो सबसे बड़ा एक फीचर होता है एक डिसेंट्रलाइज्ड नेटवर्क है कि आपकी कोई ट्रांजैक्शन को कोई सेंसर ना कर सके। लेकिन अगर इथेरियम के नेटवर्क पे अगर सारे ये बड़े-बड़ी जो फंड मैनेजर्स हैं अगर ये वैलिडेटर्स बन जाते हैं, और जो कि दिखता है कि अगर जब ईटीएफ आएगा तो BlackRock के पास इतना इथेरियम हो जाएगा कि वो कॉइनबेस के पास रखेगा, कॉइनबेस यू नो इतना बड़ा वैलिडेटर बन जाएगा, तो फिर ये अपनी टर्म्स को भी डिक्टेट करेंगे कि हेलो ये वाली ट्रांजैक्शंस ब्लॉक में इंक्लूड करनी है, ये वाली नहीं करनी, ये वाली करनी है, ये वाली नहीं करनी, राइट। तो आपका हो सकता है कि इथेरियम के नेटवर्क में जो ट्रांजैक्शंस हैं वो इनफाइनाइट टाइम के लिए हो सकता है कि लिंगर ऑन ही हो जाए, वो कंफर्म ही नहीं हो रही है, आपने ट्रांजैक्शन करी लेकिन ब्लॉक के अंदर वो इंसर्ट ही नहीं हो रही, राइट। तो अभी भी अगर आप देख सकते हो, मैं आपको जैसे आ, मैं जैसे आपको ये शीट दिखाता हूँ, अभी भी आप देखोगे तो स्लाइडो जो है उसका 31% मार्केट शेयर है, कॉइनबेस का 13.4% मार्केट शेयर है, यू नो बाइनेंस जो है वो उसका टॉप 4 में है, क्रैकन है। आप देखो लाइडो, कॉइनबेस, क्रैकन, बाइनेंस, ये एक्सचेंजेस ही हैं अभी भी सबसे बड़ी जो जिनके पास सबसे बड़ा मार्केट शेयर है, जो सबसे बड़े वैलिडेटर्स हैं इथेरियम के नेटवर्क में। आप सोचो कि कॉइनबेस के पास BlackRock इथेरियम रखता है, अपना ईटीएफ करता है, इथेरियम उसके पास जो वो बाय करता है वो कॉइनबेस के पास रखता है, और कॉइनबेस और यू नो कल को क्रैकन, लाइडो, ये इतने बड़े बड़े यू नो वैलिडेटर्स बन जाते हैं। तो आप सोच सकते हो कि ये इथेरियम के नेटवर्क में जो हम हमेशा से प्रॉब्लम को बताते आए हैं कि इथेरियम के अंदर जब से वो प्रूफ ऑफ वर्क से प्रूफ ऑफ स्टेक पे जाने का जो क्रिटिसिज्म था वो यही था कि ये सेंट्रलाइजेशन को बढ़ावा देगा, राइट। तो वही हम चीजें देखने, अगर अगर ऐसा होता है और इथेरियम के ईटीएफ के आने के बाद, तो वो सच हो जाएगा, क्योंकि सीधी सी बात है BlackRock से ज्यादा इथेरियम कोई अक्यूमुलेट नहीं करेगा।
उससे उसको कोई कम्पीट नहीं कर, कर पाएगा। और इतना इथेरियम अगर स्टेक कर दिया तो वो सबसे बड़ा वैलिडेटर बन जाएगा। फिर, फिर फिडेलिटी भी है, फिर और भी एसेट अंडर मैनेजमेंट है, तो ये इथेरियम कहीं ना कहीं सेंट्रलाइज हो जाएगा। और जो हम सेंसरशिप रेजिस्टेंस की जो बात करते हैं कि ट्रांजैक्शंस को कोई सेंसर नहीं कर सकता, वो ट्रांजैक्शन सेंसर होना शुरू हो जाएंगे। तो फिर इथेरियम एक, एक बैंक की तरह ही ऑपरेट करेगा, राइट? कि बैंक जिसका अकाउंट खोलना चाहेगा, जिसकी ट्रांजैक्शन अप्रूव करेगा वही ट्रांजैक्शन होगी, जिसकी ट्रांजैक्शन वो मना कर देगा वो ट्रांजैक्शन नहीं होगी, राइट? तो क्लियर हो गया। ये बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट था, बड़ा इंपॉर्टेंट एक कंसर्न है। मैं जानता हूं कि आप को अग्री करना है, अग्री नहीं करना, ये वीडियो बनाने का मकसद नहीं है, लेकिन आपका जो भी पर्सपेक्टिव है, राइट, कि आपको ये लॉजिकल लगती है बात या लॉजिकल नहीं लगती है, उसको आप एक बार कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगली खबर पे चलते हैं। अगली खबर पे अगर हम चलें तो ग्रे स्केल का आप देखो कि ग्रे स्केल का इतना बड़ा उसके बाद बिटकॉइन की होल्डिंग है कि आप ये देखिए सबसे बड़ी बिटकॉइन की होल्डिंग सतोशी नाका कहते हैं सतोशी नाकामोतो के पास है। और उसके बाद अगर दूसरे नंबर पे सबसे बड़ी होल्डिंग जो है वो जीबीटीसी है, ग्रे स्केल के पास है। और ग्रे स्केल का ईटीएफ में ये कन्वर्ट हो जाता है तो ग्रे स्केल ऑलरेडी इतना बड़ा you know ETF होगा, इतना बड़ा साइज होगा, उसके बाद फर्स्ट मूवर एडवांटेज होगी। और बताया जा रहा है कि वो ब्लैक रॉक से ज़्यादा तेज़ी से ग्रो करेगा क्योंकि उसके बाद ऑलरेडी एक फर्स्ट मूवर एडवांटेज है और ऑलरेडी उसके बाद दस हज़ार बिटकॉइन है। आप सोच सोच सकते हो कि एक दस हज़ार बिटकॉइन नहीं, सॉरी, एक ब्लॉक के अंदर दस हज़ार बिटकॉइन है। तो आप आप सोच सकते हो कि ग्रे स्केल के पास पच्चीस billion US dollar worth of asset under management है, राइट? तो आप सोच सकते हो कि एक ब्लॉक के अंदर दस हज़ार बिटकॉइन है, तो दूसरे नंबर पे, तीसरे नंबर पे आपका माइक्रो स्ट्रेटेजी आता है। तो तो ग्रे स्केल बहुत बड़ा ट्रस्ट है, अगर ये अप्रूव हो जाता है तो डे वन पे ऑलरेडी इसके बाद इतना बिटकॉइन है कि नंबर वन ईटीएफ होगा ये, ठीक है। उसके बाद नैस्डैक ने बोला है you know SEC को कि इथेरियम का ईटीएफ जो है वो अलाउ कर देना चाहिए, उसकी एक्सचेंज पे ट्रेड होना चाहिए। नैस्डैक ने एक प्रपोजल दिया है कि जिस तरीके से you know जो इथेरियम का ईटीएफ है वो नैस्डैक के ऊपर ट्रेडेबल होना चाहिए, राइट? तो और जिस तरीके से गोल्ड की ईटीएफ नैस्डैक के ऊपर जो वहाँ की एक्सचेंज है वहाँ ट्रेड करते हैं, उसी तरीके से जो रूल्स गोल्ड के ईटीएफ के लिए या कमोडिटीज के ईटीएफ के लिए वही इथेरियम के ईटीएफ के लिए भी होना चाहिए। तो नैस्डैक जैसी कंपनीज, ब्लैक रॉक जैसी कंपनीज इथेरियम के सपोर्ट में आ रही हैं, इथेरियम के स्पॉट ईटीएफ में आ रही है। लेकिन मैंने आपको कंसर्न अभी थोड़ी देर पहले बताया कि बहुत बड़ा जेन्युइन कंसर्न है, ये इथेरियम को और ज़्यादा सेंट्रलाइज कर देगा और जो सेंसरशिप रेजिस्टेंस की हम बात करते हैं वो फीचर इथेरियम के अंदर से खत्म हो सकता है। उसके बाद हम देखते हैं ब्लैक रॉक ने जो एक्सआरपी की जो फेक न्यूज़ आई थी जिसकी वजह से एक्सआरपी पंप किया था कि एक्सआरपी का स्पॉट ईटीएफ अप्लाई किया ब्लैक रॉक ने, उसकी डिपार्टमेंट ऑफ जस्टिस ने इंक्वायरी बिठा दी और अब ये इंक्वायरी में पता लगेगा कि ये काम किसने किया था और, और ये कैसे हुआ ये काम और इसका जो भी गिल्टी है उसको सज़ा मिल सकती है। तो ये वहाँ पे डिपार्टमेंट ऑफ जस्टिस ने इंक्वायरी बिठा दी है। उसके बाद एसईसी ने इस साल 2023 में 748 केस जो है वो सात सौ केस फाइल किए अलग अलग यू नो कंपनीज के, के अगेंस्ट, और उसने करीब four point five four पाँच बिलियन के आसपास जो है, यहाँ आप देख सकते हो 4.9 बिलियन जो है उसने इन टर्म्स ऑफ पेनल्टीज और यू नो ये इकट्ठा किया इन कंपनी से। तो एक तरीके से आप अर्निंग कह लीजिए SEC की, वो 5 बिलियन के आसपास है। तो उसके बाद बिटकॉइन का जो माइनर्स अर्निंग्स है वो काफ़ी बढ़ गई, अ, क्योंकि ऑर्डिनल्स की वजह से भी 44 मिलियन यूएस डॉलर की एक रिकॉर्ड अर्निंग हिट हुई, राइट, बारह बारह नवंबर को, ठीक है। जो अर्निंग्स है ये एनुअल अर्निंग है, annual all time high of over 44 million US dollar. लेकिन माना यह जा रहा है कि देखिए यहाँ पे क्या है कि ये मैराथन है, मैराथन सबसे बड़ा यूएस का माइनर है। उसकी आप देख सकते हो कि उसकी जो 2023 का जो क्वार्टर तीन तीसरा क्वार्टर था उसके अंदर चौंतीस सौ नब्बे बिटकॉइन उसने माइन किया। आप देख सकते हो कितनी शानदार ग्रोथ है मैराथन के। लेकिन मैराथन का ही कहना है कि क्योंकि अब बिटकॉइन हाल्विंग के बाद उसकी जो सप्लाई है वो आधी रह जाएगी, तो इसलिए उसको अब वो और जगहों पे पिवट कर रहा है। पिवट करने का मतलब है और सस, ऐसी जगहों पे जहाँ पे एनर्जी सस्ती है तो वो अमेरिका से मूव करेगा, और जब जैसे ही वो ऐसा नहीं करेगा कि जब हाल्विंग हो जाएगी तब जाएगा, वो अभी से रीलोकेट करना शुरू कर दिया। वो ऐसी जगहों पे अबू धाबी और इन गवर्नमेंट्स के साथ मिलके काम कर रहा है जहाँ पे उसको एनर्जी सस्ती मिले, ताकि जब बिटकॉइन का रिवॉर्ड हाफ रह जाए तब भी वो सर्वाइव कर सके। यूएस में रह के वो सर्वाइव नहीं कर पाएगा। तो माइनर्स जो है ऐसी जगहों पे रीलोकेट हो जाएंगे, खासकर डेवलपिंग कंट्रीज में जहाँ पे एनर्जी सस्ती है। तो इन इस सब चीज़ों का एशिया में, अफ्रीका में और ऐसी कंट्रीज जो माइनिंग को बढ़ावा देगी उन कंट्रीज को बहुत फ़ायदा होने वाला है। वहाँ पे ऐसी कंपनी जो अपने बेस को रीलोकेट कर रही हैं। 40 से ऊपर कंट्रीज हैं जिन्होंने International Crypto Reporting Framework बनाया है, जिसके अंदर आप ये कंट्रीज हैं, मैं लिंक नीचे डाल दूंगा। ये सारी कंट्रीज हैं जिन्होंने ये जॉइंटली ये डिक्लेयर किया है कि वो एक फ्रेमवर्क बना रहे हैं जिसमें आपस में डेटा भी शेयर करेंगे और crypto की, की रिपोर्टिंग का प्रॉपर फ्रेमवर्क होना चाहिए ताकि टैक्स कोई ना बचा सके। उसके अलावा हांगकांग के अंदर एक कंपनी है बोया, जो कि 45 million US dollar worth of bitcoin जो अपनी ट्रेजरी में रख रही है, जैसे माइक्रो स्ट्रेटजी ने रखा है, ठीक है। और उसके बाद जो मैंने एक ट्वीट किया, मैंने ट्वीट ये किया, हाँ राइट, तो मैंने ये ट्वीट किया कि जो META, Google और माइक्रोसॉफ्ट जैसी कंपनीज है ना, वो बिटकॉइन में इसलिए इन्वेस्ट नहीं करेंगे कि उनको प्रॉफिट बनाना है, ठीक है। वो इसलिए इन्वेस्ट करेंगी कि उनको प्रॉफिट नहीं बनाना है, उनको अपनी कैपिटल प्रिजर्व करनी है। तो बिटकॉइन या crypto के अंदर जो प्रॉफिट बनाना होता है ना, वो हम लोगों को बनाना होता है। जैसे रिटेल में जो है कि यार प्रॉफिट बनाना है, इन्वेस्ट करना है, उनको इन्वेस्ट इसलिए नहीं करना कि उनको प्रॉफिट बनाना है, उनको इन्वेस्ट इसलिए करना है कि यार जो इन्फ्लेशन का रेट है, जो उनकी कैपिटल है, वो डिबेस ना हो जाए, डीवैल्यू ना हो जाए, वो एटलीस्ट इतनी ग्रो हो जाए कि जितनी इन्फ्लेशन है। तो वो इसलिए बिटकॉइन जैसे एसेट क्लास में सिर्फ इसलिए करना चाहते हैं कि यार ठीक है छः सात आठ परसेंट नौ परसेंट आ जाए बहुत है। आपकी तरह वो टू द मून एक्सपेक्ट नहीं करते, क्योंकि उनके अपने बिजनेस है वो वहाँ से टू द मून करते हैं। वो आप फ़ोन बनाते हैं, सॉफ्टवेयर बनाते हैं, पचासियों और काम करते हैं। वो crypto के अंदर सिर्फ अगर इन्वेस्ट करेंगे बिटकॉइन जैसी एसेट क्लास में तो सिर्फ इसलिए करेंगे कि उनको उनकी कैपिटल प्रिजर्व हो जाए। ठीक है, कैसा लगा आपको आज का शो? उम्मीद करता हूँ आपको जो पहला सेक्शन था दस मिनट का बहुत अच्छा लगा होगा। जो भी आपका ओपिनियन है उसको प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, चाहे नेगेटिव हो पॉजिटिव हो, आपका जो थॉट है, आप मेरी बात से अग्री करो डिसअग्री करो कोई बात नहीं, लेकिन कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। With this thought, thank you very much.